नमस्कार दोस्तों, आज हम उन खादों का, उन खादों के बारे में बात करेंगे जो Nursery वाले यूज़ करते हैं। जी हाँ, मैं अभी Nursery गई थी और मैंने बहुत ही अच्छी तरह से हर चीज़ को चेक किया है कि वो किस खाद का इस्तेमाल करते हैं जिससे उनके पौधे इतने सुंदर और घने होते हैं। तो ज़्यादातर तो वो यहाँ पर ये सारी खादें हैं जो मैं भी अपने घर में इस्तेमाल करती हूँ। और सबसे पहली बात, ये प्योर ऑर्गेनिक है और वेजिटेरियन भी है, नॉन वेजिटेरियन नहीं है। मैंने बोन मील बिल्कुल भी नहीं लिया है, ना ही अंडे के छिलकों का इस्तेमाल किया है। कुछ ऐसी खादें जो मैं भी आराम से अपने पौधों में इस्तेमाल करती हूँ और काफ़ी टाइम से। सबसे पहले जिस मैं खाद का इस्तेमाल करती हूँ वो है नीम खली। जी हाँ, ये एक दवाई का काम करता है पौधों में। नीम खली इसीलिए डालते हैं क्योंकि देखिए मिट्टी का, जब भी हम मिट्टी बनाते हैं ना, जैसे हमने उसमें ऑर्गेनिक खाद वर्मी कंपोस्ट डाला है, वो तो एक खाद है, वो तो पौधों को खाना देती है, पौधों को बढ़ाती है, लेकिन पौधों को बचाने का काम सबसे पहले होता है। जब पौधा बचेगा मिट्टी के अंदर तभी तो वो अच्छी तरह से ग्रो करेगा और खाना लेगा। वो सारा काम करती है नीम खली। जी हाँ, नीम खली ये इतना कड़वा होता है और जो जैसे बैंगन के पौधे हैं, टमाटर के पौधे हैं, इनमें बहुत सारी जड़ों में इनकी बीमारियां लगती हैं, तो वहाँ पर ये सबसे अच्छा काम करता है नीम खली का।
सबसे पहले जो पौधों में खाद डाली जाती है जो सबके पास होती है, वर्मी कंपोस्ट और नीम खली। वर्मी कंपोस्ट को हम ज़्यादा लेते हैं और नीम खली को एक दवाई की तरह इस्तेमाल करते हैं। देखिए, नीम खली एक बहुत ही बहुत ही अच्छी खाद होती है। सबसे ज़्यादा मैं नीम खली का ही इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि ये एक दवाई का काम करती है। अगर ये ना हो तो हमारे पौधों की जो जड़ें हैं उसमें बहुत सारी बीमारियाँ लग जाएंगी। तो नीम खली का हम इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका एक लिक्विड घोल भी बनाना चाहिए। महीने में पंद्रह पंद्रह या बीस बीस दिन के बाद अपने सभी पौधों में डालना चाहिए, खासकर सब्जियों के पौधों।
और अब बात करते हैं इस खाद की। ये देखिए, ये है सिंगल सुपर फास्फेट। ये भी मैं Nursery से लेकर आई हूँ, अभी मैंने इसका यूज़ नहीं किया है, मैं अभी लेकर ही आई हूँ। तो भैया ने बताया है एक एक चम्मच, यानी कि इस तरह से आधा चम्मच मिट्टी में डालना है। जो मिट्टी होती है उसकी गुड़ाई करके उसमें डालना है। इससे क्या होता है, इससे पत्तियां चमकदार होती हैं और प्लांट की ग्रोथ पहले से ज़्यादा अच्छी होती है। देखिए, ऑर्गेनिक खादें तो डालते ही हैं, कुछ अलग से और भी खादें होती हैं जिनका हमें पता नहीं होता। तो ये मैं एक पैकेट लेकर आई हूँ, अभी मैं इसका यूज़ करूँगी और फिर उसके बाद इसका रिज़ल्ट देखूँगी। अभी तक मैंने इस खाद का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन भैया जो थे Nursery के, उन्होंने बताया था कि ये बहुत अच्छी खाद होती है, सिंगल सुपर फास्फेट।
वैसे तो मैं घर में बनी हुई खादों का ही ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ, पर आजकल जैसे पौधों को कुछ अलग सा चाहिए तो वहाँ पर मैंने भी ये फ़र्स्ट टाइम ट्राई करना सोचा है। उसके बाद सबकी फेवरेट ये खाद, जी हाँ ये तो सभी जानते होंगे, ये है सरसों की खली, बिल्कुल ऐसी होती है। इसका तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन ये खाद गर्म होती है तो गर्मियों में इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, पौधे ख़राब हो जाते हैं। लेकिन अभी सर्दियों में देखिए, सर्दियों के जो पौधे होते हैं वे हैवी फीडर होते हैं, सर्दियों के जो फूलों वाले पौधे होते हैं और सब्जियों में भी, तो उस समय ये खाद सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसका तो अब इस्तेमाल जैसे अक्टूबर के बाद इस्तेमाल कर होना शुरू हो जाएगा, और सर्दियों में तो ज़्यादा ही ज़्यादा, क्योंकि फूल चाहिए तो ये खाद सबसे बेस्ट है। उसको सूखा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और गीला भी। सूखा क्या है, इसका पाउडर बनाना है, बिल्कुल बारीक पीसना है और बारीक पीस कर मिट्टी के अंदर मिलाना है, मिट्टी के ऊपर नहीं डालना। अगर हम मिट्टी के ऊपर डालेंगे तो उससे क्या होता है, हम पानी देते हैं तो इसमें फंगस लगती है, और जब ये मिट्टी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी, मिट्टी के अंदर हाथों से अच्छी तरह मिक्स करना है, अंदर जाना चाहिए, तब ये फंगस का काम नहीं करेगी, ये पौधों के लिए अच्छा काम करेगी। दूसरा, इसका लिक्विड Fertilizer कैसे बनता है, चलिए वो देखते हैं। अब देखिए, ये है सरसों की खली जिसको मैंने भिगो दिया था। दो मग पानी है, उसमें एक या दो मुट्ठी के आसपास डालना है, इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाता है और इसको हो गए हैं पाँच दिन। पाँच दिन के लिए इस खल को भिगो कर रखना है, तो ये ऐसा बन जाएगा। और बीच बीच में इसको हिलाना भी ज़रूरी होता है ताकि ये पानी के अंदर मिक्स हो जाए ऐसे। तो ये एक बहुत अच्छी खाद बनकर तैयार हो गई है। और उसके बाद एक मग लेंगे, ज़्यादा नहीं, एक मग। देखिए, ये मैंने एक मग लिया है और बिल्कुल ऐसे गाढ़ा पानी बन गया। इसका सीधा इस्तेमाल पौधों में नहीं कर सकते, पौधे खराब हो जाएंगे। तो यहाँ पर है दस लीटर पानी। ये देखिए, मैंने बाल्टी रखी हुई है, दस लीटर का पानी है, उसमें एक मग डालना है। और अब ये देखिए, पतला घोल बनकर तैयार हो गया। इतना पतला होना चाहिए। ये जो घोल होता है हमारे पौधों के लिए बहुत अच्छा होता है। सब्जियों वाले पौधों में ज़्यादा से ज़्यादा इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो इससे क्या होता है, जो हमारे पौधों में सब्जियां नहीं आती या पौधों की ग्रोथ रुक जाती है, ये सब ठीक कर देता है। सबसे अच्छी खाद होती है सरसों की खली। सरसों की खली हो या मूंगफली की खली।
और अब इस खाद की बात करते हैं। ये खाद भी सबसे अच्छी होती है, ये है पोटाश। जी हाँ, पोटाश, इसका भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आपने देखा है ना, हम कभी नींबू का पौधा लेकर आते हैं तो Nursery में तो उस पर खूब सारे नींबू आ रहे होते हैं, देखा ना, भरा भरा नींबू का पौधा होता है, लेकिन जैसे ही घर में लाते हैं उसके फूल भी झड़ जाते हैं और नींबू तो आते ही नहीं है। एक एक दो दो साल लग जाते हैं और हमें समझ नहीं आता कि हम क्या करें। तो वहाँ पे Nursery वाले क्या करते हैं, वो पोटाश डालते हैं। इस खाद का मैं कम से कम पाँच से छः साल हो गए यूज़ कर रही हूँ और इसकी मुझे पहचान भी है क्योंकि ये बाहर नकली मिलती है। जी हाँ, नकली मिलती है। तो आप भी नज़दीक से देखिए, ये बिल्कुल ऐसे होता है जैसे नमक होता है ना, हाथों में आवाज़ आती है, नमक देखा है ना ऐसे ऐसे, तो ये असली है। और जो Nursery में कई बार क्या होता है ना, जो हम पैकेट में लेते हैं यहाँ पर, ये मैं खुला लेकर आई थी चेक करने के लिए, मैंने खुला लिया था। ये मेरी किस्मत अच्छी है, मुझे ये अच्छा मिल गया, वरना इससे पहले एक बार मैं लेकर आई थी तो उन्होंने पाउडर दिया था, वो गेरू पाउडर होगा या और भी कोई पाउडर होगा, वो दिया था और वो पोटाश नहीं था। तो पोटाश में अक्सर ये होता है, पोटाश में भी होता है, आजकल तो नीम खली में भी ये हो रहा है, नकली नकली खादें आने लग गई हैं और वर्मी कंपोस्ट में भी। तो ये चेक करके लेना चाहिए। जो नीम खली होती है उसमें से अगर नीम की खुशबू आ रही है और मोटा मोटा सा नीम का कुछ हिस्सा है जैसे इसमें है, तो ये असली खाद है। थोड़ा सा हमें तो पहचान होगी है। और जैसे पोटाश है ये, तो ये भी बहुत अच्छी खाद होती है, इसका यूज़ करें अपने पौधों पर। और अगर पोटाश नहीं है तो इसकी जगह क्या यूज़ करें, चलिए घर की बनी हुई खाद भी बताती हूँ अभी थोड़ी देर में। पोटाश की जगह एक खाद और होती है जिसका हम अपने पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं, वो घर की बनी हुई खाद होती है। जिनके पास टाइम नहीं होता वो इस तरह से बाज़ार से खाद ले सकते हैं, और जिनके पास घर में टाइम होता है और वो ऑर्गेनिक लिक्विड Fertilizer बना सकते हैं, उसके बारे में भी मैं अभी बताती हूँ। उसके बाद है ये, ये सबसे बेस्ट खाद होती है। देखिए आपने इस खाद के बारे में सुना भी नहीं होगा, ये सबसे अच्छी खाद होती है। ये किसके लिए होती है? गुड़हल के पौधों के लिए, बोगनविलिया के लिए, और भी कई पौधे हैं जिसके लिए ये खाद सबसे अच्छी होती है। ये है आयरन डस्ट। जी हाँ, आयरन डस्ट, जो लोहा होता है उसकी धूल बोलते हैं। ये देखिए ऐसे होता है, बिल्कुल बाज़ार से तैयार मिलता है। और ये जो हमारे यहाँ दुकानें होती हैं उससे नहीं मिलता। मैंने ये अमेज़ोन से पैकेट मंगाया था, तो ये मैं दूसरी बार भी इसका यूज़ कर रही हूँ। मुझे काफ़ी टाइम से इसमें इसका इस्तेमाल कर रही हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। मैं जब भी सोयल मिक्सचर बनाती हूँ इन खादों का ही इस्तेमाल करती हूँ। उसमें एक एक चम्मच जैसे थोड़ा सा पोटाश का डाल दिया, नीम खली का, और ये आयरन डस्ट, थोड़ा सा सरसों खली, वर्मी कंपोस्ट, तो एक बहुत रिच Fertilizer जो सोयल होती है वो बनकर तैयार होती है। इसका कैसे इस्तेमाल करना है, इसका भी आधा चम्मच डालना है, छः छः महीने में करना है, डेली नहीं कर सकते इसका इस्तेमाल, क्योंकि ये खादें भी थोड़ा पौधों को नुकसान भी कर सकती हैं, ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो। इसका लेना है एक चम्मच, जैसे ये लिया है, मिट्टी की गुड़ाई करनी है और उसके अंदर डाल देना है। ये क्या काम करती है, देखिए आपने देखा होगा गुड़हल के पत्ते पीले हो जाते हैं, बड़ भी गिरती है, उस समय हम बहुत कुछ डालते हैं लेकिन वो काम नहीं आता, तो बस इतना सा डाल दीजिए आयरन डस्ट, लोहे की धूल, इतना सा डालना है, गुड़ाई करनी है पहले मिट्टी की और फिर ये इतना सा, और फिर देखिए आपको क्या गजब का रिजल्ट मिलेगा। पर हर एक के पास तो आयरन डस्ट नहीं होती और ना ही मिलती है, तो इसकी जगह क्या करें, एक ऐसा पावरफुल ऑर्गेनिक लिक्विड Fertilizer बताती हूँ जो पोटाश और आयरन डस्ट दोनों का काम करेगा। जी हाँ, इसका और इसका। आयरन, ये पोटाश की जगह देखिए मैं क्या लेती हूँ और आयरन की जगह, इन दोनों को मिलाकर एक बहुत अच्छा होममेड लिक्विड Fertilizer बनाती हूँ। तो दोस्तों ये है वो Fertilizer जो Nursery वाले भैया भी यूज़ करते हैं और आप भी इस्तेमाल करके देखिए, इसका बहुत ही अच्छा मैजिक रिजल्ट मिलेगा। हमारे पौधे बिल्कुल वैसे ही रहेंगे जैसे हम Nursery में देखते हैं और वैसे ही फल फ्रूट आएँगे जैसे Nursery में आते हैं, और पौधों की ग्रोथ भी बिल्कुल जैसे भर भर कर फूल आते हैं ना, ऐसे ही आएँगे। आयरन डस्ट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? जैसे अब गुड़हल का पौधा है, इसकी पत्तियाँ पीली होने लगती हैं, बहुत ज़्यादा पीली हो जाती हैं और बड़ भी पीली होकर गिरने लगती हैं, तो वहाँ पर आयरन डस्ट का ही इस्तेमाल किया जाता है। ये मिट्टी में मिलाया जाता है। और
आयरन डस्ट की जगह हम घर में पावरफुल Fertilizer कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने सूखे केले के छिलके लिए। सूखे केले के छिलके पोटाश का काम करेंगे और उसके साथ जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, देखिए केले के छिलके सूखे लेने हैं, जो ताज़े छिलके हैं वो उसका इस्तेमाल नहीं करना। और उसके साथ मैंने ली है लोहे की पुरानी कीलें, ये भी बड़ी आसानी से मिल जाती है, थोड़ा इधर उधर से इकट्ठा करेंगे तो लोहे की कीलें मिल जाएँगी। ये बहुत ही अच्छा Fertilizer बनता है। इसको चार से पाँच दिन के लिए पानी में भिगो कर रख दीजिए, तो ये एक बहुत ही पावरफुल Fertilizer बन जाता है। देखिए केले के छिलके कैसे मैश हो गए हैं पानी के अंदर और पानी का रंग भी बदल गया है। तो जिन जिन पौधों की पत्तियाँ पीली हो रही हैं, फूल नहीं आ रहे हैं, वहाँ पर ये बहुत अच्छा काम करता है। तो यहाँ पर एक मग मैं पानी का ले रही हूँ और इसको 10 लीटर पानी के साथ मिक्स करूँगी। इसका भी सीधा इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और छोटे पौधों में कम देना है, ये भी ध्यान रखें। बड़े पौधों में आराम से दे सकते हैं लेकिन छोटे पौधों में कम ही देना है। तो ये बन गया एक पावरफुल Fertilizer जो हम अपने सभी फूलों वाले पौधों में दे सकते हैं। तो ये होते हैं ऑर्गेनिक तरीके खाद देने के।